नमस्कार दोस्तों, Yoga & Ayurved में आपका पुनः स्वागत करते हैं एक नई वनस्पति जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे एक ऐसी वनस्पति के बारे में जिसका उपयोग भूख बढ़ाने या शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द है, सूजन है या स्किन प्रॉब्लम है, leucoderma है, सफ़ेद दाग है, ऐसे डिसीज़ को दूर करने के लिए इस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है। और जो आप वनस्पति देख रहे हैं इसको हम चित्रक, अग्निवर्धक, अग्निशिखा, सप्तया, दुर्बिया, चीतावर, चित्रक आदि नामों से जानते हैं। इस वनस्पति को बहुत ही आसानी से आप पहचान सकते हैं क्योंकि यह भारतवर्ष में हर जगह पैदा होती है, कहीं-कहीं इसकी खेती भी की जाती है। इसके पौधा बहुवर्षीय होता है और हमेशा हरे रहने वाला होता है। इसके पौधे तीन से छः फुट की ऊंचाई तक के होते हैं। इस पौधे का तना बहुत ही कम होता है। जड़ के सिरे पर ही इसको पतली पतली कई डालियाँ फूटती हैं जो चिकनी और हरे रंग की होती हैं। इसके पत्ते मोगरे के पत्ते की तरह ही लंबे और गोल हरे रंग के होते हैं जो बहुत ही दलदार होते हैं। इसके फूल सफ़ेद रंग के और गंधयुक्त रहते हैं। इसके फूलों की कलगी कोमल शाखाओं से निकलती है जो एक से लेकर बारह इंच तक लंबी होती है। उसके ऊपर फूल लगते हैं और इन फूलों के ऊपर ही फल लगते हैं और एक फल में एक से दो बीज निकलता है। इसकी छाल कालापन लिए हुए दूसर रंग की होती है। इसकी जड़ सूखने पर अगर आप तोड़ते हैं तो चट से टूट जाती है। इसका स्वाद तीक्ष्ण और कड़वा होता है। इसकी जड़ की छाल को औषधीय रूप से उपयोग में लाया जाता है। यह चित्रक कई प्रकार की होती है। जो आप देख रहे हैं ये सफ़ेद चित्रक है। इसी प्रकार काली चित्रक, नीली चित्रक और लाल चित्रक भी देखी जा सकती है। आयुर्वेदिक मतानुसार ये चित्रक दीपन, पाचन, पचने में चरपरी, अग्निवर्धक, कड़वी, गरम, रसायन, अग्नि को बढ़ाने वाली, सूजन को कम करने वाली, बवासीर, कुष्ठ, कोढ़, कंडुआ, लीवर, संग्रहणी, क्षय, उदर रोगों को ये नष्ट करती है। सबसे ज़्यादा इस चित्रक का उपयोग leucoderma या सफ़ेद दाग या स्किन प्रॉब्लम में इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसके पत्तों का भी प्रयोग किया जाता है। तो आप इसके पत्तों का रस निकाल लें। इसमें तिल का तेल, नीम का तेल, तुबरक का तेल, बावची, करंज के बीज, इन सभी को आप सौ सौ ग्राम की मात्रा में लेकर आप मिक्स कर लें और इसका तेल सिद्ध कर लें। इस तेल को आप सफ़ेद दाग या कुष्ठ पर लगाते हैं तो वहाँ छाला पड़ जाता है और छाला फूटने के बाद वहाँ की स्किन ठीक हो जाती है। तो आप इस प्रकार इस चित्र का प्रयोग कर सकते हैं।
बवासीर में भी आप इस चित्रक की ताज़ी जड़ को मट्ठा या दही के साथ सेवन करते हैं तो आपके मस्से भी सूख जाते हैं और बवासीर में बहुत ही आराम हो जाता है। इस चित्रक का एक और खासियत है, इस चित्र को जब भी आप खाते हैं तो आपको पसीना बहुत आता है, क्योंकि ये शोधन या जो पसीना वाली ग्रंथियां हैं उसको उत्तेजित करता है और आपके पसीना इसलिए ज़्यादा आता है। इस चित्रक को उखाड़ते समय आप ध्यान रखें, कभी जीभ से ना चाखें। ये मेरा पर्सनल अनुभव है कि आप अगर इसकी जीभ से चाख लेते हैं अगर ताज़ी जड़ को, तो आपकी जीभ तुरंत जल जाती है और काली हो जाती है, आपका स्वाद चला जाता है। तो आप इस ताज़ी चित्रक की जड़ को कभी भी जीभ से ना चाखें, नहीं तो आपको छाला भी पड़ सकता है। अगर इस चित्रक की ताज़ी जड़ को आप अपने शरीर पर कहीं भी बांध देते हैं, एक टुकड़ा एक इंच का काट कर, तो आप देखेंगे कि वहाँ जो है काला निशान पड़ जाता है, वो स्किन वहाँ की जल जाती है। तो ये बहुत ही तेज़ या उष्ण तीक्ष्ण औषधि होती है, तो इसका उपयोग कम मात्रा में ही करना चाहिए या किसी वैद्य अनुसार इसका सेवन करना चाहिए। स्प्लीन विकारों में आप इस चित्रक को एलोवेरा के गुदा के ऊपर आप चूर्ण कर कर और अगर बुरक देते हैं और उसको आप खा लेते हैं तो आपके तिल्ली विकार भी मिट जाते हैं। आपको leucoderma है या श्वेत कुष्ठ है या अन्य कोई स्किन प्रॉब्लम है जिसमें सफ़ेद दाग हो जाते हैं, और ऐसे में आप इस चित्रक की छाल को ले लें या गंगा जल, गौमूत्र या दूध के साथ आप पीसकर वहाँ लेप कर दें और इसका लेप आप लगातार कुछ दिन करें जब तक कि छाला ना उड़ जाए। जब छाला वहाँ उड़ जाए तब आप इस छाले को फोड़ दें और जैसे ही उस छाले की जख्म ठीक होती है तो आपका leucoderma, सफ़ेद दाग या कुष्ठ आपका ठीक हो जाता है। ऐसे ही गठिया में भी आप इसकी चित्रक की छाल का जो लेप जोड़ों पर बांध सकते हैं, उसमें भी काफ़ी आराम होता है, मगर आपका जो लेप है 10 से 15 मिनट ही बांधना चाहिए। संग्रहणी रोग में आप इसका क्वाथ और लुगदी को सिद्ध करके आप इसका घी बना लें और उस घी का सेवन करते हैं तो आपके संग्रहणी जैसे रोग भी मिट जाते हैं। इस चित्रक की चित्रकादि भी बनाई जाती है जो आयुर्वेदिक मेडिकल पर आपको मिल जाएगी। ये जो क्लासिकल में सारी जो कंपनियां हैं वो इसका निर्माण करती हैं, तो आप इसको आसानी से खरीद कर प्रयोग में ला सकते हैं। बवासीर में आप इसकी जड़ को दूध या मट्ठे के साथ आप सेवन करते हैं तो आपके बवासीर में बहुत लाभ होता है। कमला या पंडुआ रोग होने पर आप इसका चूर्ण और आंवले के रस में आप तीन भावना देकर आप गाय के घी के साथ आप रात को इसको चाटें तो आपका पंडुआ रोग भी ठीक होता है।
नाक से खून बहना नकसीर कहलाता है, तो ऐसे में आप इसके चूर्ण को शहद के साथ चाटने से नकसीर से बंद होती है। अगर आपको भूख नहीं लगती है, खाना आपका पचता नहीं है, तो आप ऐसे में इस चित्रकादि बटी या इस चित्रक की जड़ का उपयोग एक ग्राम की मात्रा में आप सेवन करते हैं तो आपको भूख खुल के लगने लगती है। आम बात या गठिया या अर्थराइटिस होने पर आप इसके चित्रकादि वटी दो दो गोली सुबह शाम सेवन करते हैं तो आपके शरीर से आम को ये पकाकर बाहर निकाल देती है और आपको गठिया और अर्थराइटिस जैसे रोगों में बहुत राहत दिलाती है। तो इस चित्रकादि का सबसे ज़्यादा इसकी जड़ की छाल का प्रयोग किया जाता है। अगर इसकी जड़ की छाल अगर पुरानी हो जाती है तो ये थोड़े से इसमें औषधीय गुण कम हो जाते हैं। तो इस चित्रकादि का सेवन आप इस प्रकार कर सकते हैं और इसमें थोड़ी सी आपको सावधानी रखनी होती है। जो छोटे बच्चे हैं या जो गर्भवती माताएं हैं वो इस औषधि का सेवन ना करें, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और उसको गर्भपात होने की आशंका हो सकती है। और इसकी अगर जड़ को अगर तोड़कर आप गर्भाशय के मुंह पर अगर रख देते हैं तो उसके जो गर्भाशय है या जो बच्चा अंदर गर्भाशय को पकड़ लेता है वो भी तुरंत छोड़ देता है और डिलीवरी बहुत तेज़ी से या तीव्रता के साथ हो जाती है। तो ये काफ़ी उष्ण औषधि मानी जाती है। ये आपके ज़्यादा सेवन करने से आपके फेफड़े या लीवर पर भी थोड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। तो आप इसकी जो सेवन विधि है एक ग्राम से लेकर दो ग्राम की मात्रा में शहद या दूध के साथ इसका सेवन कुछ समय के लिए कर सकते हैं। चित्रक या चीता के बारे में आप क्या जानते हैं, इसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और इसके अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें। और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ।